आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है वितरण के चैनलों की पसंद का निर्धारण करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। तो देखो इसमें क्या बताना है कि जो वितरण का चैनल होता है, जो हम डिस्ट्रीब्यूशन चैनल, यानी कि वितरण चैनल का मतलब क्या होता है, जिस चैनल के जरिए हम, जिस माध्यम के जरिए हम अपना सामान या वस्तु या सेवा विक्रेता तक पहुंचाते, विक्रेता तक पहुंचाते हैं, फुटकर विक्रेता हुआ, थोक व्यापार हुआ, और उनसे उपभोक्ता तक पहुंचाते हैं। यानी कि हम किस चैनल का यूज करते हैं, किस चैनल का उपयोग करते हैं कि हमारी वस्तु या सेवा अंत में उपभोक्ता तक पहुँच जाए, ठीक है ना। तो देखें एग्जाम्पल के लिए, जैसे उत्पादक होता है, उत्पादक के बाद थोक विक्रेता है ना, थोक विक्रेता के बाद फुटकर व्यापारी, और फुटकर व्यापारी के बाद हमारा होता है अंत में उपभोक्ता, ठीक है ना। तो हमको इस चा, किस चैनल का, क्या इतनी लंबी चेन का यूज करने की जरूरत है या नहीं है, या ऐसा भी हो सकता है कि उत्पादक सीधा उपभोक्ता को बेच दे, है ना, या ऐसा भी हो सकता है उत्पादक सीधा फुटकर व्यापारी को बेच दे, थोक व्यापारी को बेचने की जरूरत ना हो। तो ये कैसे पता चलेगा क्या क्या इसके घटक है, क्या क्या इसके कारक हैं, तो उनका, उनकी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला घटक क्या है, कीमत, ठीक है ना, कीमत। अब देखो कीमत कैसी है, अगर महँगी वस्तु है, महँगी वस्तु में क्या होते हैं, मध्यस्थ कम होते हैं। ये ये कौन है, मध्यस्थ है, जो मध्य में काम कर रहे हैं, ठीक है ना। ये उत्पादक है, ये उपभोक्ता है, और बीच में जो काम करते हैं थोक विक्रेता या फुटकर व्यापारी, वो मध्यस्थ होते हैं, ठीक है ना। तो जब वस्तु की कीमत, कीमत क्या हो, कम हो, तो अधिक मध्यस्थों की जरूरत होगी। अब देखो जब वस्तु की कीमत कम होती है ना, तो हम, हमें अधिक मध्यस्थों की जरूरत होती है, हम बेच सकते हैं सामान, क्योंकि इनका भी कमीशन होता है, कुछ प्रॉफिट ये कमाते हैं, कुछ प्रॉफिट ये कमाते हैं, तो भी वस्तु की कीमत उतनी नहीं बढ़ती। अब जैसे वस्तु की कीमत जब ज्यादा होती है, ज्यादा कीमत होती है वस्तु की जब, तो क्या होता है, देखो जैसे कि मान लो हम सब मोटरसाइकिल खरीद रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, सीधे जो कंपनी के वो होते हैं, जो संगठन के क्या होते हैं, शोरूम होते हैं, वहाँ से खरीदते हैं, ठीक है ना। तो अब यहाँ से सीधा सीधा इसका मतलब उत्पादक सीधा किसको बेच रहा है, उपभोक्ता को सामान बेच रहा है, ठीक है ना। तो ये वाली हम चेन यूज करते हैं वहाँ पर, ठीक है। क्यों करते हैं, क्योंकि यहाँ पर वस्तु की कीमत क्या है, ज्यादा है। तो वस्तु की कीमत भी इस पर क्या करती है, डिपेंड करती है कि हम कौन सा चैनल यूज करना चाहते हैं, कि सीधा उत्पादक से उपभोक्ता जाए, उत्पादक से थोक विक्रेता जाए, ठीक है ना। दूसरा क्या है कि हम क्या देख सकते हैं, नाशवानता। नाशवानता, नाशवानता का क्या मतलब होता है कि अगर वस्तु जल्दी खराब होने वाली है, ठीक है, तो उसको, उसको कम मध्यस्थों के बीच में से गुजार के बेच, बेचेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि अगर जितने ज्यादा मध्यस्थ होंगे उतना ज्यादा क्या होगा, समय लगेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर नाशवानता अगर अधिक होगी, अधिक नाशवानता होगी तो क्या करेंगे, कम चैनल्स यूज करेंगे, ठीक है ना। अधिक नाशवानता तो फिर चैनल का ये यूज करेंगे कम चैनल, ठीक है ना। और अगर, और अगर नाशवानता क्या होगी, कम होगी, तो हम क्या करेंगे, कम अधिक चैनल यूज करेंगे, क्योंकि अब नाशवानता कम है तो अधिक चैनल यूज कर सकते हैं, समय लग गया तो उसमें कोई प्रॉब्लम हमें नहीं होगी, कोई नुकसान भी नहीं उठाना पड़ेगा। और कौन से चैनल, चैनल निर्धारण के कौन से घटक हो सकते हैं, कौन से कारक हो सकते हैं, हम देख सकते हैं क्रेता अनुसार उत्पाद। अब देखो कई उत्पाद होते हैं जो जिसमें क्रेता की एक्सेप्टेंस या क्रेता के अनुसार होने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे कि मान लो मिल्टन के प्रोडक्ट है, मिल्टन के, है ना, मिल्टन बर्तन, मिल्टन के बर्तन है, उनका कोई डिजाइन में चेंज नहीं होता कभी भी, ठीक है ना। जो उत्पादक से बिकता है वही क्रेता खरीद लेते हैं। तो इस तरह के प्रोडक्ट में अगर लंबा चैनल भी हो, लॉन्ग चैनल भी हो, बड़ा चैनल भी हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। उसके अलावा अगर मान लो हम जैसे कि फर्नीचर बनवा रहे हैं, क्या बनवा रहे हैं, फर्नीचर, तो यहाँ पर क्या करेगा जो क्रेता है वो अपनी क्या देगा, स्पेशलाइजेशन देगा, अपनी क्या देगा, आ, निर्देश देगा, अपने निर्देश देगा। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, एक प्रत्यक्ष क्या होना चाहिए, प्रत्यक्ष संबंध होना चाहिए क्रेता का और विक्रेता का इस केस में। तो यहाँ पर क्या होगा कि क्रेता अनुसार उत्पाद होते हैं, उनमें भी क्या होता है, चैनल डिपेंड करता है कि हमें देखना है कि हमारा उत्पाद कैसा है, हम फर्नीचर बेच रहे हैं या मिल्टन के बर्तन बेच रहे हैं, ठीक है ना। ये एग्जाम्पल है। एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं हम, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि बाजार, बाजार का आकार, बाजार का आकार या क्षेत्र, ठीक है ना। अब देखो कोई बाजार का कोई एरिया, कोई क्षेत्र कैसा है, अगर कोई क्षेत्र छोटा है वहाँ के लोग कैसे हैं ये भी डिपेंड करता है। अगर लग्जरी लोग हैं, मतलब कि वो ज़्यादा अमीर लोग हैं, गरीब लोग हैं, बच्चे ज़्यादा हैं, बूढ़े ज़्यादा हैं, जवान ज़्यादा है, तो ये चीज़ें भी क्या करती है आ, हमें निर्धारित करने में, ये भी एक घटक है कि हम निर्धारित करें तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। और क्या हो सकता है, देखो क्रेताओं की संख्या, एक और देख सकते हैं हम क्रेताओं की, क्रेताओं की संख्या से क्या अभिप्राय है कि भाई आ, किसी जिस जहां पर हम प्रोडक्ट बना रहे हैं या उत्पाद कर रहे हैं, ठीक है ना, वो या फिर हमारे उत्पाद उत, वो हमारे उत्पाद का कि, की जो क्रेता है उनकी संख्या क्या है, ठीक ठीक है ना। अब संख्या अगर ज्यादा है तो हमें ज़्यादा चैनल यूज़ करने पड़ेंगे क्योंकि हमें सभी तक सामान पहुंचाना है अपना। संख्या अगर कम है तो हम सीधा भी बेच सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम कम चैनल की यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये थे हमारे वितरण के चैनलों को निर्धारित करने वाले कारक। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।